अक्सर देखा जाता है कि लड़के ये शिकायत करते हैं कि लड़कियाँ उन्हें समझ नहीं पाती हैं, लेकिन आपने देखा होगा कि लड़कियाँ भी ज़्यादातर कहाँ लड़कों को समझ पाती हैं। एक लड़का जब लड़की को प्रपोज करता है, जब उसके पीछे पड़ जाता है, उसे अपनाने के लिए कोशिश करता है, तो ऐसी बहुत सारी जद्दोजहद करता है कि उसे हासिल कर ले। लेकिन जब लड़का उस लड़की को हासिल कर लेता है, जब लड़की उसके प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेती है, तो लड़का धीरे-धीरे बदलने लगता है। पूरी तरह से जब लड़की उसके काबू में आ जाती है, जब पूरी तरह से प्यार का इजहार कर देती है, देखा होगा कि लड़का धीरे-धीरे बदलने लगता है। तो ऐसा क्यों होता है? क्या सायकोलॉजी है इस चीज़ के पीछे कि ऐसा क्यों होता है? अगर आप सीखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो आज हम इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं कमलेश और आप देख रहे हैं kamlesh soni life experience में आप सब लोगों का स्वागत है। जय श्री राम। तो चलिए आज के वीडियो में मेल माइंड सायकोलॉजी को समझते हैं। सबसे पहली बात, आत्मसमर्पण। आपने देखा होगा जब तक कोई लड़की उसके काबू में नहीं आती लड़के के, जब तक उसे ये एहसास नहीं हो जाता कि लड़की उसे प्यार करती है, तब तक वह उसके लिए सब कुछ करने के लिए तैयार हो जाता है। लेकिन जहाँ लड़की इजहार कर देती है, उसके प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेती है, पूरी तरह से समर्पित हो जाती है, आई लव यू बोल देती है और यह दिखा देती है कि अब वो भी उससे बहुत प्यार करती है, तो धीरे-धीरे लड़के को संतुष्टि होने लगती है, तसल्ली होने लगती है कि जो उसने चाहा वो उसे मिल गया। ऐसा होता है, हम जिस चीज़ को हासिल करना चाहते हैं ना, जब वो हमें मिल जाती है तो फिर हमारी उस चीज़ को पाने की इच्छा ख़त्म हो जाती है। उसको पाने के लिए जो जद्दोजहद करते हैं ना, वो उसमें थोड़ा रिलैक्स हो जाता है। मतलब एक तरह से समझा जाए कि पुरुष वर्ग जो होता है, अ, शिकारी भी होता है, उसे नए-नए शिकार करना अच्छा लगता है। आपने देखा होगा पहले के जो राजा महाराजा हुआ करते थे, वो किसी राज्य को जीतने के लिए पूरी जी जान लगा देते थे और जब उस राज्य को जीत जाते थे तो दूसरे राज्य को जीतने की कल्पना करने लगते थे। तो मतलब जब हम किसी चीज़ को हासिल कर लेते हैं तो हम रिलैक्स हो जाते हैं। तो लड़कियों से यही वो गलती होती है जहां वो पूरी तरह से आत्मसमर्पित हो जाती है, पूरी तरह से ये दिखा देती है कि अब हम तुम्हें बहुत प्यार करते हैं और उनकी फीलिंग उनसे अटैच हो जाती है। और इसी के कारण लड़कों को एक तसल्ली मिल जाती है, शांति मिल जाती है कि जो उन्होंने चाहा, जो उन्होंने सोचा, वो उन्हें मिल गया। तो यहाँ पे ये गलती मत करिए। आपको भले लड़के से प्यार हो गया है, लेकिन पूरी तरह से ये मत दिखाइए होना कि आप बिल्कुल अब उसके बिना रह ही नहीं सकते हो, ऐसा नहीं करना। अगर आप ऐसा नहीं करते हो ना, आप भी समभाव रहते हो, बराबर रहते हो कि चलो ठीक है, आपको किसी से प्यार हो गया है तो अब आप भी रिलैक्स रहो। मतलब किसी को इतना ज़्यादा दिखाना नहीं है, किसी को ये नहीं जताना है कि अब आप पूरी तरह से उसी के ऊपर डिपेंड हो गए हो, अब आपके जीवन में उसके प्यार के अलावा कुछ है ही नहीं। अगर आप भी ऐसे रहोगे ना तो वो भी इतना रिलैक्स नहीं हो पाएगा। और यहीं पे गलती होती है और इस गलती को अगर नहीं करेंगे तो आप सामने वाले को अपने वश में कर सकते हैं। नंबर टू, रिश्ते से हटकर कुछ और सोचें। जब हमारा रिश्ता किसी से हो जाता है, जब हम रिलेशनशिप में आ जाते हैं, तो हम अपनी हॉबी, अपना करियर, अपने इमोशंस सब उसी के लिए छोड़ देते हैं, सब उसी पे फिदा कर देते हैं, न्यौछावर कर देते हैं। लगता है कि बस उसके अलावा अब हमें दुनिया में कुछ और चाहिए नहीं, वो मिल गया तो मुझे सब कुछ मिल गया। और जहाँ आप ये गलती करते हो ना, वहाँ फिर सामने वाला आपको इग्नोर करना शुरू कर देता है। तो आपको ये दिखाना है कि आपकी लाइफ में उसके अलावा भी कुछ है, आपका करियर है, आपकी हॉबी है, जहाँ आप रिलैक्स महसूस करते हो, जहाँ आपको खुशी मिलती है, जिस चीज़ के लिए आप भी अटेंशन देते हो। आपका रिश्ता भी है, लेकिन रिश्ते के साथ-साथ आपकी और भी जिम्मेदारियां हैं, आपके लिए और भी खुशी का कारण है। तो जब आप सामने वाले को ऐसा दिखाओगे तो वह आपकी भी केयर करेगा, आपकी भी परवाह करेगा, आपकी भी वैल्यू करेगा। लेकिन अगर आप वहीं पे ये दिखा देते हो कि उसके अलावा आपकी लाइफ में अब कोई गोल नहीं, कोई लक्ष्य नहीं, वही आपके जीवन में बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसका फ़ायदा तो लड़के उठाएंगे ही। तो इन चीज़ों का ध्यान रखें। और अगर आप ऐसा कर पाते हैं, आप अपने हॉबी और आप अपने करियर, अपने इमोशंस को भी इम्पोर्टेंट देते हैं उसके अलावा, तो उसको भी डर रहे के बिना भी आप खुश रह सकते हो। और ये एहसास सामने वाले को दिलाना कि आप उसी पे डिपेंड हो गए हो, ये गलती कभी मत करना। नंबर थ्री, आपको ये दिखाना है कि आपको उनके अलावा कोई और भी पसंद करता है, और भी लड़के हैं जो आपको पसंद करते हैं। लेकिन ये गलती नहीं करना है कि इस चक्कर में आप उन्हें ये दिखाएं कि आपका किसी और के साथ अफेयर है या किसी और के साथ फ़ोटो क्लिक करके उन्हें जलाएं, चिढ़ाएं, ऐसा नहीं। ये चीज़ आपको ढूंढनी पड़ेगी कि आप कैसे कर पाते हो, कैसे दिखा पाते हो कि आपकी लाइफ में और भी लोग हैं जो आपको पसंद करते हैं, और भी लड़के हैं जो आपको लाइक करते हैं। ये आपको बताना होगा, ये आपको जताना होगा। कई लड़कियां ऐसा करती हैं कि जब उनका लाइफ पार्टनर उनकी लाइफ में आता है तो सबसे रिश्ता ख़त्म कर लेती हैं, लड़कों से बोलना बंद कर देती हैं, लड़कों की बातें करना छोड़ देती हैं। तो उनके पार्टनर को ऐसा लगने लगता है कि इनको कोई लाइक ही नहीं करता, इनको कोई पसंद नहीं करता, आप बोरिंग हो, जिसके साथ कोई दोस्ती करना नहीं चाहता। तो आपको ऐसा नहीं दिखाना है, आपको ये दिखाना है कि आपको भी लोग पसंद करते हैं, आपको लाइक करते हैं, खास करके लड़के। तो ये चीज़ें अगर आप करोगे तो कभी आपके रिश्ते में, कभी आपकी लाइफ में अगर ब्रेकअप होने की नौबत आई तो सामने वाले को डर रहेगा कि आपको और कोई भी लाइक करता है, आपको और कोई भी उससे अच्छा मिल सकता है। लेकिन जब आप ये दिखा देते हो ना कि आपकी लाइफ में उसके अलावा कोई और नहीं है, तो वो आपकी वैल्यू करना कम कर देता है। उसको लगता है कि इसे तो कोई पसंद ही नहीं करता, मैं ही हूँ जो इसकी लाइफ में सब कुछ हूँ, अगर मैं नहीं रहा तो इसकी लाइफ बर्बाद हो जाएगी। और ये सोच ना उन्हें आपकी वैल्यू करने से रोकती है, आपकी इम्पोर्टेंट कम हो जाती है उनकी लाइफ में। तो इस चीज़ को आप अगर बनाए रखना चाहते हैं, बरकरार रखना चाहते हैं, अपनी वैल्यू कम ना होने दें, तो आपको ये जताना होगा उन्हें कि आपको भी लड़के पसंद करते हैं, आपके भी लड़के फ्रेंड हो सकते हैं। नंबर फोर, उनकी बुरी आदतों को बढ़ावा मत दीजिए। जैसे कि अगर आपका फ्रेंड ऑनलाइन है लेकिन आपको रिप्लाई नहीं कर रहा, मैसेज नहीं कर रहा और आप देख रहे हो कि बहुत देर से वो ऑनलाइन है, आप क्या करोगे? आपको गुस्सा आ जाएगा। गुस्सा आएगा तो कॉल करके उसे बुरी भली बातें कहोगे कि आपने वैल्यू नहीं दी, आपने उन्हें कॉल नहीं किया, मैसेज नहीं किया, आपकी कोई इम्पोर्टेंट नहीं है उनकी लाइफ में। मतलब आप ज़बरदस्ती अपनी इम्पोर्टेंट बताने की कोशिश कर रहे हो और यहीं पे आप गलती करते हो कि कोई चीज़ के लिए ज़बरदस्ती नहीं करना, ये दिखाना नहीं। अगर आप इस तरह से चिढ़ना और जलना और परेशान होना दिखा देते हो कि आप उनके बिना, उनके, उनसे बात किए बिना रह नहीं पा रहे हो, तो वो क्या करते हैं, मज़े लेने लगते हैं। दोस्तों से आपकी बातें करेंगे जाके और बताएंगे कि उनकी गर्लफ्रेंड ऐसी है कि उनके बिना रह नहीं पाती है, अगर आप थोड़ी सी बात नहीं करते हो तो बेचैन हो जाती है, परेशान हो जाती है। तो कहने का मतलब ये है कि प्यार में आप पूरी तरह से उनके डिपेंड हो गए कि अगर वो आपको वैल्यू नहीं देंगे, आपको प्यार नहीं करेंगे, तब भी आप उन्हें प्यार करते रहोगे, उन्हें छोड़ोगे नहीं। तो ये चीज़ें गलत है। आपको उन्हें ऐसा दिखाना है कि अगर वो मैसेज नहीं कर रहे, कॉल नहीं कर रहे, कोई बात नहीं, आप भी बिजी हो, आपके पास भी कोई और काम है, कर लिया तो आपने भी कर लिया, जब याद आया तो कर लिया। मतलब ये नहीं दिखाना है कि बिल्कुल आप बेचैन हो जाते हो, परेशान हो जाते हो, पागल हो जाते हो, उनके बिना रह ही नहीं पाते हो। ये चीज़ें अगर आप दिखा देते हो ना तो वो उस चीज़ों के मज़े लेने लगते हैं, उनको मज़ा आने लगता है। हर कोई ऐसा ही होता है, इंसानी फितरत होती है कि जिस चीज़ पे हम ज़्यादा डिपेंडेड हो जाते हैं ना कि उसके बिना अब हमसे रहा ही नहीं जा रहा, कंट्रोल नहीं हो रहा, बात किए बिना आप कैसे रहा जाएगा, कैसे आप अपनी ज़िंदगी में उनके बिना जियोगे, कोई कल्पना ही नहीं कर पा रहे हो ना, तो वो उनका गलत अर्थ निकालने लगते हैं कि अब आप पूरी तरह से डिपेंडेड हो गए, आप वो जैसे भी करेंगे आपके मज़े लेने लगते हैं। कभी-कभी तो जानबूझ के भी आपको परेशान करने लगते हैं। तो आपको करना ये है कि अगर आपको लग भी रहा है ना तो ऐसा दिखाना नहीं है। मैसेज आ रहा तो ठीक, नहीं आ रहा तो ठीक, और जब भी बात हो तो रिलैक्स होके बात करो। ये बात मत करो कि आपने कॉल क्यों नहीं किया, आप कहाँ थे, क्योंकि अगर जो सामने वाला आपको वैल्यू देगा ना, आपको इम्पोर्टेंट देगा, तो उसके मन में भी तो यही चलेगा ना कि आपसे बात करना है, तो वो भी तो आपसे बात करेगा, उसे मौका देना है। हावी नहीं हो जाना है कि आप ही आप सब कुछ करो और उसको मौका ही मत दो। उसको भी टाइम दो, सोचने का मौका दो कि वो आपसे कब बात करे, कब कॉल करे। कभी-कभी ऐसा होता है हम गलती करते हैं ना कि इतना सामने वाले को कॉल मैसेज सब कुछ कर देते हैं ना, वो इरिटेट हो जाता है, परेशान हो जाता है। तो ऐसा नहीं करना है। अगर आप ऐसा कर पाते हो ना तो आप उनको अपने बस में कर सकते हो। और नंबर फाइव, खोने का डर। जब हम किसी रिलेशनशिप में होते हैं ना तो हमारा एक डर होता है कि कहीं सामने वाले व्यक्ति को, हमारे पार्टनर को कोई और लड़की ना मिल जाए, किसी और से अफेयर ना हो जाए, कहीं वो हमें छोड़ ना दे। ये डर लड़कियों को ही नहीं, लड़कों को भी होता है जब रिलेशनशिप में होते हैं। लेकिन इस डर को काबू करना है, बिलीव करना है, विश्वास करना है किसी चीज़ को खोने का डर नहीं रखना है कि वो नहीं रहा लाइफ में तो कैसे चलेगा। रिश्ते दोनों तरफ से होते हैं, दोनों तरफ से फीलिंग बराबर होती है, सामने वाले को भी तो डर होगा। अगर आपने अपना डर उन्हें जाहिर कर दिया कि आपकी पूरी ज़िंदगी ही वही है और आप उनके बिना नहीं रह सकते हो, तो अगर आपने ऐसा कर दिया तो सामने वाला व्यक्ति बेफिक्र हो जाएगा कि अब तो उसे चिंता करने की ज़रूरत ही नहीं, अब तो उसे टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं, आप तो उसे बहुत प्यार करते हो। आप जलते हो, आप किसी और से वो बात करता है तो आपको टेंशन होती है, तो कभी-कभी दिखावा भी करने लगते हैं वो आपको जलाने के लिए, चिढ़ाने के लिए। तो आपको ये डर नहीं रखना है। आपसे जो प्यार करेगा ना, वो आपको भी खोने से डरेगा। जिस तरह आप फील कर रहे हो ना, ऐसा सामने वाला भी फील करता है, लेकिन आप हो कि जता देते हो और वो जताता नहीं है, इसलिए उसका पलड़ा भारी हो जाता है। तो आप भी अगर अपने इमोशंस को कंट्रोल करना सीख जाते हो तो आप भी उन्हें कंट्रोल कर सकते हो, उनको अपने बस में कर सकते हो। आप जैसा चाहोगे वैसा वो आपको प्यार करेंगे। लेकिन हाँ, आपको अपने इमोशंस को काबू में रखना होगा, पूरी तरह से हावी नहीं होने देना है कि आप उनके बिना बिल्कुल भी रह नहीं सकते हो, अगर आपसे वो खो गए तो आप कैसे ज़िंदगी जियोगे। ऐसा कुछ नहीं करना है। रिश्ते दोनों तरफ से निभाने से चलते और रिश्तों में समभाव होना चाहिए। ये चीज़ें जिसे समझ में आ जाती हैं उसका रिश्ता बहुत ही अच्छे तरीके से चलता है। और इसी तरह से आप लड़कों को अपने बस में कर सकते हो, चाहे वो हस्बैंड हो, चाहे बॉयफ्रेंड हो, चाहे कोई भी हो। किसी के ऊपर डिपेंड नहीं होना है किसी चीज़ के लिए। अगर ये पांचों चीज़ों में आप विजय पा जाते हो, कंट्रोल कर लेते हो अपने आप को, और जैसा मैंने यहाँ बताया अगर ऐसा आप समझ पाते हो तो आप भी लड़कों को बस में कर सकते हो। वो भी आपकी वैल्यू करेंगे, आपको प्यार करेंगे, आपकी कदर करेंगे। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया आज पांच चीज़ें कि किसी भी लड़के को बस में कैसे किया जा सकता है, उनकी सायकोलॉजी को कैसे समझा जाता है। और ये सायकोलॉजी है और ये सभी के साथ होता है। जो अपने इमोशन से कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, जो पूरी तरह से किसी के ऊपर डिपेंड हो जाएंगे, तो उनके साथ ऐसा ही होगा। कोई भी उनकी वैल्यू या कोई भी कदर नहीं करेगा। जब आप अपनी कदर करते हो ना, जब आप अपनी वैल्यू करते हो ना, तब लोग आपकी वैल्यू करते हैं, चाहे वो कोई भी हो, चाहे पार्टनर हो, चाहे फ्रेंड हो, चाहे कोई भी हो। ये बहुत ज़रूरी है समझना कि आपको अपने आप को वैल्यू देना है, अपने आप को इम्पोर्टेंट देना है, ना कि सामने वाले को। तब रिश्ते सही चलते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये बातें आपको समझ में आई होंगी। रिश्तों को बेहतर बनाने के लिए, रिश्तों की सायकोलॉजी समझने के लिए बहुत ही कारगर साबित होंगे। हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये सायकोलॉजी कैसी लगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर करें। अगर आप इस वीडियो के माध्यम से मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले, क्योंकि ऐसे ही वीडियो मैं लेके आती रहती हूँ। अगर ये वीडियो आप फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें, स्टार देके हमें सपोर्ट जरूर करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट नई जानकारी के साथ नए वीडियो में। तब तक आप सब लोगों को जय श्री राम।